हे welcome back स्वागत है आपका इस चैनल में जहां हम बात करते हैं स्टार्टअप्स के ऊपर, बिजनेस के ऊपर, एंटरप्रेन्योर्स के ऊपर। तो आज बात करेंगे अडानी के रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर, जो एनर्जी के ऊपर फोकस किया जा रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो हम उन्हीं चीज़ों के ऊपर बात करेंगे जैसे कि सोलर पावर प्लांट जो कि अडानी ग्रुप के द्वारा लगाया गया है। तो ये सोलर पावर प्लांट जो है बहुत ज़्यादा आगे जो बिजनेस क्रिएट किया जाएगा, सोलर पावर प्लांट उसमें बहुत ज़्यादा रोल निभाएगा। जैसे कि इलॉन मस्क का कंपनी सोलर सिटी को ले लो, सोलर सिटी क्या करती है, वो सोलर पैनल बिछाती है। और चूँकि अभी जितने भी कार्बन एमिशन हो रहे हैं वो कोल के कारण से हो रहे हैं। कोल बहुत ज़्यादा पूरे वर्ल्ड में कोल से सबसे ज़्यादा जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है। और चूँकि कोल जो है पॉल्यूशन क्रिएट करती है और जिसके कारण से बहुत ज़्यादा जो कार्बन का एमिशन होता है और जिस, जिसके कारण से ये सब पेंडेमिक क्रिएट होते हैं, इसके कारण से जो है कोल को छोड़कर फॉसिल फ्यूल्स के छोड़कर जो है वैसे एनर्जी के ऊपर फोकस किए जाएंगे जिसमें जो है उसका जो है कार्बन एमिशन कम हो। और इस, ये इस सोलर सिटी में तो जो है बिल्कुल जो है कार्बन एमिशन का कोई चांस ही नहीं है। सो सोलर एनर्जी बहुत ज़्यादा मैटर करेगा किसी भी बिजनेसमैन को। अगर कोई भी Entrepreneur सोलर सेल के ऊपर काम करता है तो उसे ज़्यादा बिजनेस क्रिएट होने को मिलेगा, क्योंकि जो है मोस्ट ऑफ the seventy percent जो है इंडिया का जो कंजम्पशन होता है इलेक्ट्रिसिटी का वो कोल से होता है और कोल जो है आने वाले बीस चालीस साल में जो है ख़त्म होने वाला है। तो ये एक बहुत अच्छा सोर्स है उसके ऊपर। तो अडानी ग्रुप जो है हालांकि काम कर रहे हैं सोलर सिटी के ऊपर, उसका Adani Solar panel है जिसके ऊपर वो काम कर रही है और इससे जो है अच्छा खासा जनरेट कर रही है रेवेन्यू को भी, और ये बहुत ज़्यादा फैल है। लेकिन अभी भी जो है इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है इंडियन मार्केट में, इसका बहुत सारा स्कोप जगह है जिसके ऊपर बिजनेस क्रिएट किया जा सकता है। उसी तरह से अमेरिका के अंदर जो है सोलार सिटी जो कि इलॉन मस्क का ही कंपनी था, तो वो जो है काम कर रही है वहाँ पे। उसी तरह से और भी बहुत सारा जो है सोलर सिटी का जो है काम किया जा सकता है। अगर आप बिजनेस करना चाहते हो उसके इसके अंदर तो आप जरूर कर सकते हो इस बिजनेस के अंदर। सोलार सिटी बहुत ज़्यादा मैटर रखेगी इसके ऊपर। और रिन्यूएबल सोर्स, हर एक चीज़, हर एक चीज़ आप बिजनेस करने से पहले फिर एंटरप्रेन्योर्स हो तो उसके बारे में सोचो कि क्या ये रिन्यूएबल है, क्या कार्बन एमिशन कम होगा, क्योंकि बिल गेट्स भी कहते हैं कि हमें 2050 तक में जो है कार्बन का एमिशन जो है डाउन टू जीरो लाना पड़ेगा। उसके लिए आप कुछ भी करो, मैं आपको पैसे दूंगा। एटलीस्ट आप जो है नया इनोवेशन कर सकते हो, आप नया बिजनेस क्रिएट कर सकते हो जिससे जो है कार्बन का एमिशन लो हो। जो सीमेंट इंडस्ट्री को आप री इनोवेट कर सकते हो जिससे कार्बन एमिशन लो हो, या फिर कोई भी इंडस्ट्री जो कि इतना जो है पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं उसको जो है अगर हम डाउन टू जीरो कर दें, उसके कार्बन एमिशन को छोड़कर हम रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर चले जाएँ, हम बायोगैस के ऊपर चले जाएँ, हम ऐसे रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर चले जाए जिससे जो है कार्बन जो है, जो है पूरे प्राकृतिक को, पूरे जो है एनवायरनमेंट को फ्रेंडली हो। पेरिस क्लाइमेटिक जो इशू हुआ था, पेरिस क्लाइमेट सेशन के टाइम पे भी इंडिया भी जो है उसमें शामिल था और जिसमें कि रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर आगे बढ़ रहा है, लेकिन इसमें जो है बहुत सारा लॉट ऑफ स्पेस बचे हुए हैं। इसके ऊपर इनोवेशन किया जा सकता है, इसके ऊपर बिजनेस क्रिएट किया जा सकता है। इसके बारे में आपका क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो ये जो है मैं इस वीडियो में यही कहना चाहता हूँ कि रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर एंटरप्रेन्योर्स फोकस करें, जैसे कि सोलर सिटी हो गया, बायोगैस हो गया, और भी डिफरेंट डिफरेंट सोर्स है, विंड मिल हो गया। विंड मिल हालांकि एक पर्टिकुलर जगह पर ही लगाया जा सकता है, जैसे कि साउदर्न साइड में जिधर ज़्यादा हवा आती है प्रकृति को देखते हुए।
तो इससे मैं यही कहना चाहता हूँ इस वीडियो में कि आप रिन्यूएबल सोर्सेज के ऊपर फोकस करो, क्योंकि अगला जो बिजनेस क्रिएट किया जाएगा वो रिन्यूएबल सोर्सेज के ऊपर रहेगा, जिससे जो है प्राकृतिक को जो है ज़्यादा दिक्कत ना क्रिएट हो। अगर इसके ऊपर आप नहीं सोचते हो तो इसी तरह से पेंडेमिक क्रिएट होते रहेगा और पूरे वर्ल्ड फोकस करेगी कि जो है हम वैसे चीज़ के ऊपर फोकस करें, वैसे चीज़ के ऊपर बिजनेस करें जिसमें जो है अर्थ को भी पॉल्यूट ना हो और जो हमारा बिजनेस भी स्केल हो। तो ये है सोर्स है सिर्फ रिन्यूएबल सोर्स का। आप रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर काम कर सकते हो, जिसके ऊपर आप बिजनेस क्रिएट कर सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आए होगी। आपने लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए जो है ना इसी तरह हर रोज ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।